हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले neha ashish tiwari को मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड उसके बाद बात करते हैं उनकी वीडियो पे। वीडियो में एक्चुअली क्या है कि मेहंदी लगी थी और काफी सारे लोग एज्यूम कर रहे हैं उनके husband के लिए। देखिए, लोगों का एज्यूम करना ये सब चीजें उनकी सोच के ऊपर निर्भर करती हैं, लेकिन भाई बहुत सारे लोग जो है उनका नाम जोड़ रहे हैं paras thakral के साथ। सच में जो है neha ashish tiwari की शादी paras thakral के साथ होने वाली है। आखिर क्या है सच्चाई, कितनी सच्चाई है इन सब बातों में? सारे कमेंट्स आ रहे हैं neha ashish tiwari को कि आपकी शादी क्या paras thakral से होने वाली है। किसी ने कमेंट किया है कि आज paras thakral का roka है तो मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आपकी भी सगाई जो है उनके साथ होने वाली है। सारे लोगों ने तो भाई ये तक कह डाला कि neha ashish tiwari के जो होने वाले husband है वो एक यूट्यूबर है, जबकि neha ashish tiwari ने अपने मुंह से एक वर्ड तक नहीं बताया कि वो क्या है क्या नहीं है, क्या वो यूट्यूबर है, क्या वो बिजनेसमैन है, वो क्या है, कुछ भी नहीं। लोगों का ये सोचना बिल्कुल ठीक है कि paras thakral का roka आज है। मैं आपको बता दूं, paras thakral का roka वैसे 10 तारीख को होने वाला था, 10 अक्टूबर को होने वाला था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से कुछ ऐसे रीजन हो गए थे जिसकी वजह से paras thakral का roka आज हुआ। और सेम ऐसा ही neha ashish tiwari का roka है। तो बहुत सारे लोग इसलिए इन दोनों को जो है कनेक्ट कर रहे हैं कि हो सकता है कि इन दोनों का roka आज है। लेकिन अगर पारस की अगर आपने वीडियो देखी होगी तो आपने देखा होगा paras thakral के घर जो है लड़की के माँ-बाप आए थे बात करने के लिए। लेकिन neha ashish tiwari की अगर मम्मी पापा की बात की जाए तो वो लोग शायद पहले ही बात कर चुके और इन्होंने अपनी वीडियो में ऐसा कुछ दिखाया भी नहीं था। और neha ashish tiwari रहती हैं भोपाल और पारस रहते हैं दिल्ली। इसकी भी ये दूसरी शादी है, जैसे कि neha ashish tiwari की दूसरी शादी है। लेकिन पारस के घर जो लड़की के माँ-बाप आए थे ना, उन्होंने सिर्फ उस, उनकी बैक दिखाई थी। अच्छा, बहुत सारे लोग जो हैं ये भी अज्यूम कर रहे हैं कि जो लड़की के पापा हैं जो पारस के घर आए थे वो सेम ऐसे ही हैं, मतलब स्पेक्स वगैरह लगा हुआ है, हेयर वगैरह कुछ ऐसे ही था। लेकिन उनके मम्मी की बैक जो है neha ashish tiwari के मम्मी की बैक से बिल्कुल भी नहीं मेल खाती। और मुझे अंदर से ऐसा फील आ रहा है कि वो लोग जो है neha ashish tiwari के मम्मी पापा नहीं थे। दूसरी बात ये कि neha ashish tiwari की अगर आपने व्लॉग में देखा होगा तो उन्होंने क्या बोला कि बारातियों का स्वागत कर रहे हैं, ट्रेवलर वहां पर खड़ी थी। और पारस का अगर आप roka सेरेमनी की चीज दे, बात देखेंगे तो उन्होंने कहीं नहीं दिखाया कि हम लोग आउट ऑफ दिल्ली जा रहे हैं roka करने। तो मुझे जहां तक पता है पारस का जो roka हो रहा है वो दिल्ली में ही हो रहा है। और इन चीजों को आप लोग कनेक्ट ना करें। और हो सकता है कि आने वाले टाइम में neha ashish tiwari खुद ही reveal कर देंगी कि होने वाले husband कौन है, क्या करते हैं। साथ में इसलिए भी मना कर रही हूँ, या मतलब मेरा सोचना ऐसा है कि पारस जो है एज में उनसे काफी छोटे हैं और काफी जो है इमेच्योर है। और रही बात neha ashish tiwari की, आपको पता है उन्होंने कितना स्ट्रगल किया है अपनी लाइफ में और कितनी मैच्योर है, तो उनको एक फैमिली चाहिए बहुत ही सुलझी हुई जो कि उनको इम्पोर्टेंस दे और उनकी बेटी को भी इम्पोर्टेंस दे। काफी सारे लोगों ने जो इनके सास ससुर हैं उनके ऊपर सवाल भी उठाए। लोगों ने बोला कि भाई वो कैसे माँ बाप हैं, कैसे वो ये सब चीजें देखेंगे, कि उनकी जो होने वाली बहू है वो दूसरी शादी कर रही है। तो देखिए बहुत सारे ऐसे सास ससुर हैं जिन्होंने जो है सोसाइटी में, समाज में बहुत अच्छा एग्जाम्पल सेट किया है, जिनके साथ भी इस तरीके की घटनाएं हुई थी। मुझे राजस्थान का एक केस आज भी याद है जहाँ पे एक सास ससुर ने अपनी बहू को अपनी बेटी बना के उसकी शादी की थी। मुझे नहीं लगता कि इस तरीके के सवाल जवाब या फिर उनको हेट दें या फिर ऐसा कुछ चीजें आप लोग कमेंट में लिखे, अच्छा नहीं लगता, क्योंकि एक इंसान है जो कि अपना पास्ट भूल के जो है एज ए प्रेजेंट में जी रहा है या फिर वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहती हैं और कितना स्ट्रगल किया है उन्होंने अपनी लाइफ में, किसी को बहुत अच्छे से पता है किस तरीके से जो है ना कोरोना में उन्होंने अपने husband को खोया था, फिर उसके बाद कैसे स्ट्रगल किया, यूट्यूब चैनल बनाया, कितना ज्यादा उन्होंने मेहनत की अपने चैनल पे, तब जाके आज वो इस मुकाम पे पहुंची हैं। सारे लोगों ने उनके husband के ऊपर भी सवाल उठाए कि नेहा कैसी है, एकदम से कैसे बदल गई, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने ये बोला था कि मैं जो है इनकी यादों के सहारे जी लूंगी, मैं इनको कभी नहीं छोड़ूंगी, मैं ऐसे ही रहूंगी। लेकिन आज नेहा शादी क्यों कर रही है, वो उनका एक पर्सनल मैटर है या फिर ये कह लीजिए कि वो उनकी अपनी एक लाइफ है और हर इंसान को अपनी लाइफ के पर्सनल डिसीजन लेने का पूरा पूरा हक है और उन्होंने वही किया। और उन्होंने सबसे ज्यादा चीज जो मैंने देखी ना वो अपनी बेटी के लिए किया। वो ये जो कुर्बानी होती है या कुछ भी कह लीजिए अपनी बेटी के लिए दिए कि उनकी बेटी हमेशा जो है ऐसे ना रहे। बहुत सारे मोमेंट्स ऐसे आते हैं जहाँ पे उनकी बेटी जो है पापा को मिस करती है और जिसकी वजह से neha ashish tiwari दोबारा से टूट जाती है। बहुत सारी वीडियोस ऐसी आती हैं जहाँ पे हम देखने को हमें मिलता है कि नेहा जो है कितनी परेशान है और कहीं ना कहीं उनकी फैमिली ने भी जो है उन्हें बहुत समझाया होगा ये डिसीजन लेने के लिए। मुझे लगता है कि हर इंसान के डिसीजन की रिस्पेक्ट हमें करनी चाहिए। कि जहाँ किसी ने बहुत सारे कमेंट ऐसे किए थे, उस कमेंट के नीचे इतने सारे ऐसे नेगेटिव कमेंट्स थे जहाँ नेहा को बहुत ज्यादा हेट भी मिल रही थी। हेट इसलिए मिल रही थी क्योंकि लोग बहुत ज्यादा मतलब बेताब हैं उनके बारे में जानने के लिए, मतलब इनके husband के बारे में जानने के लिए, इवन ये जानने के लिए कि अब हो क्या रहा है। तो उन्होंने जो मेहंदी लगाई थी, अब जो लोग अच्छे से जानते हैं या समझ जाते हैं उन लोगों को व्लॉग देख के कहीं ना कहीं क्लू मिल जाता है कि क्या होने वाला है। एक्चुअली उनके होने वाली है सगाई, क्योंकि उन्होंने जो मेहंदी लगाई थी मेहंदी में रिंग्स बनी हुई थी, तो रिंग्स देख के जो है सबको कहीं ना कहीं अंदाजा हो गया था कि रिंग्स हैं, ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट जो है अभी शादी कर रहे हैं। तो मुझे लगता है इस तरीके के हेट कमेंट्स करने से पहले ब्लॉग को बहुत अच्छे से देख लेना चाहिए। उनको मेहंदी लग रही थी तो वो इमोशनल भी हो गई थी और उनके पापा उनके आंसू पोंछ रहे थे। लेकिन जहाँ पे neha ashish tiwari की बात आती है कुछ भी, तो मैं कहती हूँ कि उनकी ऑडियंस इतनी लॉयल है और इतना अपने आप को कनेक्ट कर पाती है कि हर किसी के कमेंट जो है, एक तो कॉन्ग्रेचुलेशन वाले थे, दूसरे इमोशनल कमेंट्स थे। किसी ने कमेंट किया हुआ था कि हम आपको देख रहे हैं तो हमारी भी आंखें भीगी हुई हैं। किसी ने कमेंट किया हुआ था कि नेहा आपको दुनिया की सारी खुशियां मिली, आपके जीवन में कभी कोई परेशानी नहीं आए, तासी राजकुमारी को ढेर सारा प्यार। तो आप लोगों का क्या कहना है कि क्या पारस के साथ इनकी सगाई होने जा रही है या फिर वो कोई और ही है? जैसा भी आप लोगों की राय हो कमेंट के जरिए जरूर लिखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।